हलो एरिवन आप सबका श्वागत है हमारे यूट्यूब चनल चाया मिस्रा में आज एक दों अमीजिंग सी डिस ले करके आए हैं रेसिपी जो की बच्चों को तो बहुत भाने वाली है और बच्चों के सासाथ बड़ों को भी भाने वाली है रोटी पीजा रोटी पीजा या चाया मिस्रा आप सबका स्वागत करते हैं अपने चैनल चाया मिस्रा में तो चलिए देखते हैं आज की हमारी रेसिपी कि आज हम आप लोगों के लिए क्याल आए तो चलते हैं किचन की तरह आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल चाया मिस्रा में आज हम रोट तो प्रफिला ले लिए उसमें बेशन डालेंगे आप जिस हिसाब से आप नास्ता बनाएं बस उसी हिसाब से आप बेशन ले ले लिए लगवग एक कटोरी बेशन और अब इसमें हम एड़ करेंगे यह अपने हमने एक अलू जो है कद्दू कस करके रखा था मोटे लक्षों तो उसको ले ले लेंगे इसको भी इसी में हम एड़ करेंगे इस तरह से ठीक है यह देखे गार इस प्याज एक मेडियम साइज का हमने महीन चॉप कर लिया है डाल देंगे एक हरी मिर्ष क्यूंकि आम बच्चों के लिए बना रहा हैं यह देखें पस मगर इतने पे ही कि बहुत टेस्टी यह नासता बनने वाला है और बहुत कृष्पी तो इतना की सथ बिता हें अब इसको मिक्स करेंगे आइसे क्योंकि आलो और प्याल में हमारे पानी होगा तो उसी के साब से हमको मिक्स करना होगा और इंका नमक अड़ करते हैं यह देखें गास यह वह ही चाट मसाला हाप टीजपून गरम मसाला बस अब कोई इंपेडिन नहीं आइड करें इसमें यह देखें पानी लिया है जो कि इसमें आइड करेंगे और इसका हम हलका हलका सा पेस्ट बनाएंगे एक बात और गाइस आलू ग्रेट करने के बाद इसको अच्छे से वास जरूर क तो इसको बढ़िया पेस्ट बना लेते हैं यह देखे गाइस एक कटोरी पानी पूरा लग चुका है तो इस तरह की चाहिए हमको यह देख सकते हैं बहुत लूज या बहुत हार्ड नहीं हमें चाहिए मीडियम का चाहिए तो अब इसको हम पांच मेंट के रेस्ट पर रख हमारे पास थोड़ा सा गहरा तवा था फ्लाट वाला नहीं था इस वज़े से में कड़ाई रखिए इस पर हम अपना ओयल डालेंगे अगर आपकी नौन स्टिक पैन है तो उस पर आप बिल्कुप थोड़े से ही आप बना लेंगे मगर आपके पास अगर आईरन का तवा है अधिक नहीं है तो उसमे थोड़ा सा अधिक लगा थीज़े अब इसको हमने यहां पर डाल दिया थीक है और देखिए अब हम क्या करते हैं इसको थोड़ा सा यह थोड़ा सा यह पूरी प्राइन में कर लेंगे जिसे की अच्छा सी हो जाए थीक है एक बार मैंने फ्लेम को तेज किया और फिर हमने धीमा कर दिया अब देखिए इसमे मोस्ट इंपोर्टन जी जो इसको क्रस्पी बनाएगा यह हमने सेमा ही ले लेकिन हम इन पर नीचे ऐसे बिचा देंगे अच्छे से और इस तरह से फ्लेम को बिलकुल धीमा रखें इसके बार में हम अपना यह ब इस तरह दो लेडर बरके डाल दिया है अब यह देखिए इसमें हम अपने गोल छलेदार कटे वे प्याज आप चाहें तो आप ऐसे ही बना सकते हैं बिना रोटी के बट हम देखिए इस तब पिस पिस अनास अपनाएगी यह हमने पनी ले लिया है जो आप कदू कस करके भी ले सकते हैं मिल्ट करकर भी ले सकते हैं ऐसे इस पर ढालेंगे ओ और एप क्या ने ठीए थोड़ा सा यह तस पर डाल जा है आठ लीजेगा इस तरह से ओ इसको अब पकने देए को बिल्कुल धुमी रखेंगे ताकि अच्छा से पखें इसको हम ढग देंगे एक मेतलिस को कॉंखोने देंगे और फ्लेम का हमेशा देहाना रखें बिल्कुल जो फ्लेम पर पकाना है तो आप हम क्या करेंगे आप एक ट्रिक आपको और डिखाते हैं कि अब हम फिर से एक लेडल लेंगे और इस रोटी को पढ़िया से कबर कर देंगे इसका फोसिस यह करें जो यह बैसन का पैटर है थोड़ा सा पतला फैलाएं अधिक मोटा ना फिलाएं इस तरह से ठीक है तो अब हम फिर से पकने देटीं यह कि इसके उपर भी हम समय आयत करेंगे इस इससे कि यि भीकिरसमी बन जाए इए इस तरह से आपसको हम हमें सास्थ ऑर इसको आपकने देना है समाल के इस तरह से पलट देंगे थोड़ा सा यह हुआ है कि इस साइड में थोड़ा सा बैसन का जो बैटर था वह अधिक हो किया है आप लोग घ्रान रखें इतना अधिक मत करें तो इसको क्रिस्पी करते हैं यह देखें गाइस उलटते हैं पलटते हमने अच्छा से शेक लि अच्छा साथ है और नटा इंहें बैटर 15 देखें पनें प्यासथ ज़्ता तो थなた Six सब्सक्रां में निए तो फोड़ा सा अघ्राव रखने में यह अब उसने रहते ज़ीमने र Parl से वही प्रोसेस पूरा करना है और भी इसमें आप अपने हिसाब से चिली फ्लैक्स होतार डाल सकते हैं जो कि हमने नहीं एड किया बच्चों की वज़े से आप इसमें एड कर सकते हैं थोड़ा सा हमाई यह नौन स्टिक कड़ाई थोड़ी खराब हो चुके तो इसमें कोई आसानी से आ गया है एक बात और आइस देखिए अगर आप बैठरे कम रखेंगे थोड़ा सा पतला रखेंगे तो जल्दी पकेगा और जल्दी बनेगा लेगी हम अपने नास्ते की साधी जो वह चीजें हैं बताते हैं कैसे बनाना आपको क्या करना है तो यह रहे हैं इसमे बेशन का बैटर्स जाधा लगा देंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा और गाइस सबजी आप इसमें कोई भी एड कर सकते हैं बीन से मटर है कोई भी एड कर सकते हैं आराम से ठीकिए तो इसको पकाते है अच्छे सिफिन लिते हैं इदेगा यह बन चुका है इसको हम कर तो इसको बनाएं अपने घर में और सब भड़ी बच्चों को खिलाएं देखें रोटी बच्चे यह बड़े हों कोई नहीं खाता इस तरह से नास्ता सभी खाएंगे तो चली सब कर देते हैं यह देखें गाइस हमारा नास्ता बन कर बिल्कुल रेडी है देख सकते हैं तो अच्छा सा रोटी का नास्ता बोल सकते हैं तो देखें कितना यम्मी और कितना टेस्टी है यह हमने अपनी इसके साथ चाच कप्रेयो किया है चाच सर्व किया है और इस पर वही नमक है जो हमने बनाया था इसका हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको तो आज हमारी यह रेस्पी अगर आपको पसंदा तो प्लीज लाइक सस्क्राइब और शेयर थैंक्यू मिलतें नेक्स दे नेक्स रेस्पी के साथ